अन्हेरा दूर चला जाएगा उजाना पास तिरे आएगा अन्हेरा दूर चला जाएगा अक्षर का जब दीर चलेगा तब कोई ना तुझे चलेगा अन्हेरा दूर चला जाएगा उजाना पास तिरे आएगा अन्हेरा दूर चला जाएगा काओं की घर मौसी ताए लिखे की अपनी चित्थी भाई काम धाम के साथ उनको करनी होगी पढ़ाई लाना अपना लूट सकेगा किसी की गाड कमाई अक्षय ज्यान के आगे होगी उनकी खूब फिचाई उनकी खूब फिचाई अधेरा दूर चला जाएगा उजाना पास तेरे आएगा अधेरिया जूर चला जाएगा उजाया पास तेरे आएगा कि अधेरिया जानता कहां है पीविचा है सोजा शुरू कैसे गुरू सुना तोई कहानी एक सर्राजा एक ठीरैनी हो गई कहानी बहुत पुरानी एक गंगल में रहता था एक शेयर रहता था तो रहने दे तुझको है क्या बैर पेश यह किस्सा है अली बाबार च्छारिश च्छोरू सुन सुनकर इसको हो गई जनता बो चन्ना मामा दूर से तुनाना भी मत भूलते तुना कैसी कहानी पॉ तुझे बता बंबई का भू तभी उत्रा ना था जे तुने दुबई ड्राइवरी की अर्जी भेजने की क्या सोची आप तो किस्ते बता है कल साम तेरे घर गई थी तेरे बाल बच्चों की खैर खबर लेने वहीं बताया राधा ने वहां 12,000 पगार है अरे बीए बीटी ह किसी स्कूल में लग जाएगा तो 6,000 मिलेंगे बीवी बच्चे साथ रहेंगे सो अलग उपसे घर का अनाज दूदही असली खेत का लिहान की देखवाल माता पिता की सेवा का सुक ये सापुछ कम है क्या पर मंगली का ब्याजों करना पड़ेगा 16 साल की है मंगली अगर 6 स से पहले उसका ब्याद किया तो तेरी खैर नहीं पर बर तो अभी से ढूनना पड़ेगा अरे उससे आगे और पढ़ा बर उसे खुदा ही ढून लेगा पर मेरी रुकनिया तो अब 22 साल की होने को भाई उसके साथ की शोलागड की मीरा है ना उसके तो भगवान के दया से प अब बात चले यह तो कह रहे हूं वैसे ना कहता मैं कल रात रुकनिया मेरी घरवाली से कह रही थी खुदी के थोड़ी बहुत पढ़ाई लिखाई और करके चार पैसे कमाने लायक हो जाती तब उसका ब्या होता तो सही रहता है ऐसा क्यों कहेगी हम मर गए हैंगे का ऐसे अब बात तो सही कह रही है यह तो प्लेट फेर भली ना ही कि जब तक बेटी चार पैसे न कमावे घर में क्वारी बैठी रहे हैं अरे भगवान ना करे कल को किसी के मरत को कुछ हो जाए तो उसकी औरत को इस लायक होना ही चाहिए कि वह अपने बाल बच्चों को पाल पोस् अब बात तो सही कह रही है यह जमूरे स्टाइब से आई अपसर है यही तो सारा चक्कर है किसी बड़े बाग की बेटी होगी देखी तुमने इसकी नहीं गरीबी होगी मिल गया होगा कोई गड़ा हजाना ऐसी बातना का गया जमाना होगी इंटर भी एम में पाउस का अरे बापू ठीक हो जाओगे टाक्तर सहाब भी आ गया है कि सासे खीचो और जोड़ से अरे ठीक हो जाओगे जी अरे ताउप भीकर मत करो जल्दी ठीक हो जाओगे दो गोली सुवे दो गोली दुपैर में दो गोली रात को सूने से पहले दूट के साथ इससे ताफ उतर जाएगो डाक्तर सहीब हाँ हाँ उतर जाएगा डाक्तर सहीब आपके पास नहों किजिए तबाह इसा करो तुम मुझे दो सो दे दो मैं अभी अभी शेहर जा रहा हूं वहां से लेता हूंगा दुपाई यां डाक्तर सहीब आप तो कह रहे थे कि चार पांप साओ के आएगी दबाई मेरे पाद अमरीका और लंदन की डिगरी है ना इसलिए मुझे पचास परसंट कंशेशन पर मिलती है दबाई का कहीं डाक्तर सहीब मतलब की आधे पैसे लगींगे और फिर गाउवालन के लिए दस पीस रुपे इधर उधर होगे तो क्या हुआ अरे दर्क्तर माबू हमारे पास तो 200 रुपे अभी कोई ना और अभी तो फसल का भी टेम कोई ना आयो देड़ सो ही दे दो जान है तो जहान है अबर वाले ने जब ठान ही ली थी तो किसका बस चलतो है अरे अमरीको का डाक्टर बाभी जी ना ठीक कर सका चुनिया के बाभी को अमरीका का डाक्टर अमुजी बुखार ठीक नहीं कर सकता है और अमें सेया सब कुछ कर दाना खैतन के किर भी रख दिये तो भला हो डाक्टर ताहक का पूरे दो हचार का खर्चा रहे है और वो सहर से पचास परसंट पर तबाई ले आते रहे अमरीका का डाक्टर पचास परसंट जरह वो दवाई तो दिखा ना तेरे पिता जी भी आयते भाव जी भी आयते दस दिन रहे पर सब को अपने अपने का हो वे है कितने दिन रहते हैं तो खेत खल्यान की देख रहे कौन भरता चले का हम थे पहाँ तूटा है हम उजे लेंगे क्यों कहते हैं मौसीया सब क्यों कहते हैं आरे जो ना कहूं एक नहीं दो दो पहाँ तूटा हैं हरे एक जुनिया के बहुजी की में मौत का पहाँ और दूसरा हमारे सीने पर जुनिया की ब्यांकी चिंता का पहाँ जो भीया जे खालेते तो क्या हो जाता है दो दबाई बची थी जे भी खालेते तो कहें को मरते और कहें को मरते लेकिन मौत सी ये तो पेटीश की गोलिया है वो भी एक एक दो दो रुपे वाली डाक्तर सहब कहां करे थे कि बुखार बढ़गा है नीचे से ही उत्राएगा कहां है वो डॉक्टर मुझे फॉरण उसके पास ले चलो अखरी बारी दमा देके गाव छोड़ गया कह रहे थे कि और पढ़ाई करने फिरांस जा रहा हूं छे महीने बाद काव में अस्पताल बनाने के पढ़ाई करके लॉटूंगा तुझे डाक्तर ने बना दूगा मौसी बुरा मत मानना याद है मौसा से कोई पांस साल पहले मैंने कही थी कि चुनी को स्कूल भीड़ा करें पर जुजवत भर हिसाब किताब पढ़ना लिखना सीख लेगी तो घर के काम ही आएगा लेकिन जानती हो मौसा ने मुझसे क्या कही थी मौसा ने मुझसे कही थी बेटा रमेज घर का बला लड़की के घर में रहने सही हो गया और वो कोई फ्रांस नहीं वो किसी और गाउं में अनपड जनता को हजार हजार रुपे में मौत बेच रहा होगा पर बेचारी के पढ़ने लिखने की उमर गई थी भी गई उमर के लोगों में चली पढ़ने के लोगों में किरी पूड़ी घोड़ी लाल लगाम होता है क्या आगे आगे देखिए होता है क्या अगे कभी ऐसा नहीं होगा पर लिख लेगी तो पर लिख लेगी तो कुछ घटेगा नहीं अलबता ज्यान ही बढ़ेगा पर लिख लेगी तो अच्छे बीज और अच्छी खात की सही पहचान होगी पर लिख लेगी तो रुपिया इधर पोटली अर उधर घरे में नहीं रखेगी दो पैसा बैंक में जमा करेगी तो दो के तीन मिलेंगे और जो बचत होगी स्वालर तू पढ़ेगी तो तेरी देखा देखी दो चार और भी पढ़ लेंगी खामो खा यहां वहां की नहीं हागेंगी पढ़ लिख लेगी तो किसी एरे गैरे के पल्लू नहीं बन देगी पढ़ लिख लेगी तो फसल ओने पौने नहीं बेज़ेगी अच्छी फसल की अच्छी क्विमत वसूल करेगी पढ़ लिख लेगी तो महीने में हजार दो हजार का काम दंदा भी हात आजाए करेगा पढ़ लिख लेगी तो गाउं समाच की कुछ काम ही आएगी पॉल जमूरे ये सच था या सपना था सच हो गया सपना किसी का अपना था एक चिंता मुझे सताती है कुछ-कुछ अपनी समझ भी आती है चिंता है रह गई कुवारी या हुई सुहागन सई समय जब आया उतरी बारात उसके घार आगन बाहर लोटा रखा है मुहां धोलो तुम्हें चाय बना दो साथ बजगे चलो जल्दी त्यारोजा स्कूल चलना है वह आपसे बात करनी थी हाँ कहो अब स्कूल में आप भी से पढ़ने में मुझे बहुत सरम आईगी सरम हिंदी टीचर की पत्नी होकर सरम शरम शरम भी नहीं शरम समझी वह वहीं वहीं लोक का कहेंगे अरे बारात लेके गया था दो कदम दूरी सही लेकिन तुमारे घर से विधा करा करा कर लाया था फिर भी संकौच तो होता है देखो तुम अगर संकौच करोगी तो जानती हो क्या पढ़ा होगा लोग ये कहेंगे कि लड़की को तभी तक पढ़ाओ लिखाओ जब तो उसकी शादी नहों जाए और कल को जब तुम घर पर बैठ जाओगी तो जानती हो लोग क्या कहने लोग ये भी कहने क्या मिलता है लड़की को पढ़ाने लिखाने से चूला चक्की बाल बच्चे यही तो करना पड़ता है नहीं नहीं पड़ापट तयार हो जाओ स्कूल चलेंगे वैसे चुन्नी एक बात तो बता तेरी साधी को एक साल से उपर है गये अब बच्चा बच्चा ना होया को या भीज मेरे तो दो दो बालक हो गये सबता है वैसे ब्यां के बाद तो कुवारी की कुवारी रही हां वो दस्वी की पर इच्छा थी ना इसलिए अरी सुहागन की असल परिक्सा तो उसकी भरिपुरी गोध हो या जमीन बंजर हो तो किसान भी दो चार साल बाद जोतना बंद कर दे हां चलो अच्छा है तमने बात सुन कर दी वैसे बच्चे तो अपनी मन मर्जी से होने चाहिए लो ही या की सुनो अरी मर्जी ना हो तो ब्याहा का आनंद से हाथ दो बैटो अरे राधा सुन ब्याहा का आनंद के लिए दरजन बर बच्चे पैदा करने जरूरी ना है ब्याहा का आनंद बच्चे पैदा करने में ना बलकि कम बच्चे पैदा करने में है अब एक या दो हो तो उनकी देख रेख सिखसा दिखसा खाना पीना सही धंग से हो सके अब ये क्या पहले के पास पेंट ना हो दूसरे के बाद जूता ना हो तीसरी की स्कूल की फीसे ना हो सके चौता दवादारू को रोए और पांच्वा हाना हाना रोता रहे और छटा हर दम दूद को तरस है अरी तो सुनी है कि सहर में हो सके एसा नाजी ना अपरेशन कर देंगे मर्दन का भी और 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 तन का भी कोई ना किछा अप्रेशन तुम्हारी उनन को तो लड़काई पसंद होगा ना जी ना वो तो लड़की चामें अच्छा पहले तुम बूजोगे या जन्ता नालोम पड़ जाएगा शुरू हो जाएगा रोटी जली क्यों गोला अला क्यों पानी सड़ा क्यों फेराना था कटेल क्यों ना खाया डॉम क्यों ना गाया जलाना था समोसा क्यों ना खाया जूता क्यों ना पहना तलाना था राजा प्यासा क्यों गदा उदासा क्यों लोटाना था घर में अंदेरा क्यों फकिल लोटा क्यों दियाना था करेक्ट सेट मैं हारा यहारी जनता वेसला आने दो धैनमपर का तब तक क्या किया जाए कुछ खाया पिया जाए नहीं करना क्या कहानी पूरी वो तो है खाने से भी जरूरी मैं एक बात तुछ को बतलाओं बोलो बोलो तब तक मैं सर अपना खुझलाओं हूगा गाओं में उसनारी का बड़ामान सेहन पड़ाता फरउसको अफान आज सगरी बातन ने साफ साफ कर लेंगे ऑल नो कि आ लिया भाईया की बात भी कुछ कम छोटी मोटी ना हों सैना को राम राम रोर राहरा राम राम राज वादोल्नों समाद सुधारक छिखाए ना बरे अब तक भुलाबा तो बेजाया सर्पंची जी ने अब देखो आमेंगे कैसे ना इस ताल सो सर्पंचार एंगे एंगे हम इसे के कहाम जाला जो हमारे हुकम को नाना आप सभी बुच्रकों को हमारी नमस्ते नमस्ते सर्पंजी रामरा मंगल चाचा मास्टर जी तम तो इधर को आजाओ और अपने आरत को को हो बैठ जावाई हागो ना मैं खरेए ठीक हूं अब तमने जब मर्दन और तन का सारे फरक मिटाई दिया है तो बैठो जादे सर्पं तैने चित्थी पाती लिखे तो बास तके अंदर खुलवाई दियो हमने कछुना कई रे हम से तो जो कुछ हुई हमने मददी करी तुमारी हां वो तो है मास्टर जी आपता चुपए रहा है और हाचुनिया अब कहा सुनने में आय रही है क्या किरपा संकर की बड़ी बहु तो कल अपने मासू कह रही थी कि डागदर लोग 10-10 मिनट सब हमारी छोरियन के नाड़ी देखे करें नाड़ी तो डॉक्टर ही देखे है आपना बल्टो क्यार मर्दन का हमारी आपने हाथ में लेना हम तो बर्दास अपना होगा देखिए यह सब अपवा है मास्टर जी आ और हाचुनिया तेने मंगल के लर्का की घरवाली से जैचों कई कि अब आको बंबाई ना जानदा अब दोनों पती पतनी है अब काम में साथ रहे तो ही अच्छा है अरे तुझे इससे क्या लिने देना मा लग रहे यह तुमारे चोरे की अरे तू अपनी जिरेशती से लगा है वो क्या कहते हैं वो सकालर का अब दिलवा दूंगी जे सकालर सिप का है गी रेकालीज की नंगी ड्रेस होईगी और क्या श्कॉलेशिप च्छात्रविर्तियों कहते हैं इसमें पढ़ाई लिखाई का सारा खर्चा सरकार दोरा उठाय जाता है है मास्टर जी आपता चुपई रहा तुम्हें तो यहां इसलिए गुलाया गया है कि आज हम जो भी फैसला करें वो तुम इससे को कह यह उस फैसले कुमाने और ना माने तो दंडे के जोर पर मनवाई इससे देखिए यह हमारा आपसी मामला है अच्छा जी हम तुमारे माम आप संय केश यह जोटेंचा उलती गंगा भारिए महाराणीचा गौका मइर तो घर अमैटेंड और और तंचले सहर को कमाने अब जावा आप दोना और सुन चुनिया तू ठहरी लड़की जात वो भी अपने गाम की और कोई होता हो तो वाको पानी बंद कर देता हुआ देखो जी अब आप दोनों ये धकोसला बंद कर दो तो अच्छा है मैं तो कहूं सरपंच जी कि आपके फिर से सरपंच चुने जाने के बाद सबसे पहले जो फैसला हो सो यह हो कि गाम की छोडियन और और तन्फु बिगारने वाले सारे काम बंद सुन लेया पदोलो ना बस एक महीना और रहा है मोई फिर सु सरपंच बनने में नमस्ते जरा जरा से लॉंडे लॉंडिया उमारे सिर पर नाज रहे हैं कि ये धरे पर फिर गया पानी पर नहीं हुई या खतम कहानी भैस के आगे बीन बजाओ भैस खड़ी पगुराए बां महमत बीन नगर भैस को समझ आजाए कट नहीं सकता भूल कि पती से जिगल पत्थर खांग नहीं सकता चोटी मोटी बातों से प्रसिक अंदर का अरे तर फार तो महत फोग बीमारी भीमारी में डाला करें राम राम अमबा भाप अरे सो तुका से वापी आगे बेट बंबाई न गयो का हुआ का हुआ अरे तका है को विए फांच दिना पहले ही चो तेरा टिकट कटाया था कि बापू समय की बारे में पूछ लोगे क्या मैं या मोई सास्पी लें दोगे पानी दू क्या दे जल्दी कर अरी बंबाई से प्यासा चला रहा है जल्दी करें ती मुस्किल से तर तीन हजार रुपई या कि नौकरी मिली होटल में बाव वह चोड़ आयो तो ना जाने बापू ओड़ल के में अजर कहले लोगो यह काम करना है तो काफू का फिम सब्लाइब करने को अ पिर का हुआ प्लिस ने दन्यों मैं कशुआ तो ना बेटा ठीक तो है हमने सबाइदी तो बड़ आप सर कहन लोगो छोड़ आदी मुजरिम ना है बस पूलिस अपने देख रहे को आप सिकाटिक अटल्व घ्यां कर तो कि तुम्हें कैसे ना कैसे बंबई जाने से रोख लूँ बंबई में बड़े-बड़े-बदमास लो अपनी तरफ के गांवें पैसे के लालच में खतरना खतरना काम करवावें हाँ लो बताओ और मेने तो वाच सब्सक्राइब आप से कुछ बात करनों है कहा बात कर दिया बताएगी चल रही बताएगी आपको जो डागदर की हम सबे की नवज देखने वाली बात बताई थी वह हमने जूट कई थी अच्छा तो तुम्हें चुनियों ने भेजो है ना ना सर्पंजी चुनिया ने तो हमे कसंदी थी कि हम किसी से भी इस बात कर जिकर ना करें तो तने जूट क्यों बोला माई के से आदत पड़ गई है वहां पे और तनके पास खाली समय में कुछ कान दंता तो रहतो ना है हम और जाह गाओं में और खाली समय में कोई सिलाई करें कोई कड़ाई करें कोई अचार करें हैं और को यह वाइड़ी ना दो अधीता के कारणा रजेबी सुनलो सरपंजी सुनलो सर्पंजी सौनलो कि बीस साल की सरपंजगीरी में न कर पाए और उस बिंड बाप की बच्ची ने पांच साल में कर दिखायो हाँ जलोरी जलादी वैसे हम हर बार सभी की राय सु सरपंच चुन लिये जाम है पर कभी हमने गाम की औरतन की राय जानने की भी कोसिस करी जो हमाई राय सुबिन की राय अच्छा एक बात बताओ मंगल देख चुनियों की समाज सेवा के खिलाब तो भाई करना है ना जो भाई दून सुजाव रख़ा था अच्छा वाई एक बात तो हम काइं सरपंच चुनिया के बारे में हम सब गलत सोचे थे वादिन सुनी सुनाई बातों मां आक है मैंने नवजनाडी के मामले में खाम खाँ आपसे वाकू डाट लगवा दी वरना वाई एक फोरी है जो काम करें वैसे आज मैंने चुनियों क बारे में गाम की आर्तन की राय भी जान लेगी तो काई अब वो तो कल्ली बता हूंगो बुजुर्गों भाईयों माताव और बहनों पिछले बीस बरस सु हम से जो अच्छा बुरा बन सको हमने कियो पर अब हम बूड़े है रहे है और शरीर सु जादे दिमाग सु बुड़े तो या बार आप हमें माफे रखो आप सबन मैं से जो भी मेरी जगह लेना चाहब है बाको स्वागत है पर मेरी एक बिंती है अब जो मैं बोलूंगो वो मेरे सबद नौ है हमारी माताओं बहनों के हैं पर सबद है सोने के पानी सु लिखने लाक वो सबद है सरपंजी तम पिछले बीस बरस में बोना कर सके जो पांस साल में एक बिन बाप की बेटी ने कर दिखायो आप लोग समझ गए होंगे के वो बिन बाप की बेटी कौन है अब मेरी छोटी सी राइज ये हैगी कि हम सब सरव समझ तीश चुनियाँ ना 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 सिरिमतिस सनह लिता harけ अपनों इटारफ इस पहले मैं 기다ru Ce इनके सरपंच बनने की गोशना कर दे उसे अहां क्यों ना जरूर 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 आउ सनहले पूँए अरे भाई हमारे गाम में पहली बार महिला सरपंच हुई है आप और तन मेंसे भी तो आओ एक एक आओ और माला डालो कि अंवार सुटेश्वहको और आओ और एक आओ दो यह जाओ एक माला में भी डालां दोगा डालों और डालों आप सबीका बहुत भाइब और भलेवाद भाईयों और बेहनों मुझे तो समझ में ना रहा कि मैं क्या कहूं इसलिए मैं तो बस इतना ही कह सकूं कि अगर मेरे सर्पंच परने से आप सभी लोगों का भला हो सके और मुझे मुझे आप लोगों की सेवा करने का मौका मिल सके तो मुझे ये पद मन्जूर है एप जब जब मुझे तो मुझे तो फेड़ा जब आएगा तो क्या हुआ इसका मतलब बख्ष दे जनता को अब इस स्मयली तो मुझे भाट घिलले यह इसलिव और मुझे वे इसच्ध करदकर मोदों मुझे तो में आप आप शकाल सरह स्क्राविर जैनर जाया करते हैं कि उनक्राव प्रिंदे अ नर्गाज चाहिए यज्युट्स नियुक्टास्टानि है करने लिए दोसो नाय करते है कि न आपार में लुटैस यजिर्टाव प्राहना झाल्ग चुछ झाल झाल